नमस्ते फ्रेंड्स, आशा करती हूँ आप सब अच्छे से होंगे, स्वस्थ होंगे और खुश भी होंगे। आज मैं जो वीडियो आप लोगों को दिखाने जा रही हूँ, ये हमारे आंगन में जो आंवला का पेड़ है उसी को मैं पूजा करती हूँ। और ये जो पूजा मैं कैसे की हूँ उसको ही आप लोगों को दिखाऊंगी। हर साल कार्तिक महीने में जो आंवला नवमी का तिथि आता है उसी दिन मैं पूजा करती हूँ। और ये जो क्लिप्स मैं पहले आप लोगों को दिखा रही हूँ, अंधेरा है थोड़ा थोड़ा सा, मैं साफ सफाई कर रही हूँ। हमेशा उसी टाइम में मैं झाड़ू वगैरह कर लेती हूँ, पर एक दिन पहले मैं आंवला का जो पेड़ है उसके नीचे आ, मैं अच्छे से साफ सफाई तो था, फिर भी मैं पानी वगैरह डाल के अच्छे से उसको पोछा जैसे लगाते हैं मिट्टी को एक कपड़ा से अच्छे से मैं साफ करके रखी थी और वो धूप से सूख गया है। अभी मैं जो सॉफ्ट वाला झाड़ू है उससे अच्छे से जो पत्ता गिरा है साफ कर रही हूँ। इसी टाइम सूरज देवता नहीं आए हैं, पर अंधेरा चला गया है। और मैं ये झाड़ू करने के बाद नहाने जाऊंगी, उसके बाद जो आंवला का पेड़ है पूजा करने के लिए तैयारी करूंगी। ये आंवला पेड़ को जो पूजा करते हैं, मैं विधि विधान अच्छे से नहीं जानती हूँ, पर श्रद्धा से मुझे अच्छा लगता है पूजा करना। और हमारे आंगन में जिस दिन से ये आंवला का पेड़ लगा है उसके बाद से जब आंवला नवमी आया, मैं ये पूजा कर रही हूँ, आंवला नवमी का पूजा। और ऐसे ही प्रतिदिन जो पूजा होता है, नित्य पूजा होता है घर में, घर का जो पूजा घर में पूजा के साथ हमारे आंगन में बेल का पेड़ है और ये आंवला का भी पेड़ है, उसको हम पूजा कर लेते हैं। जैसे तुलसी माँ को पूजा करते हैं हर दिन, ऐसे आंवला को भी और बेल का पेड़ जो है उसको भी पूजा कर लेते हैं। पर आंवला नवमी के दिन थोड़ा अच्छे से स्पेशल पूजा होता है, पर मैं विधि विधान ऐसे अच्छे से नहीं जानती हूँ, पहले बोली हूँ, पर जैसे मुझे आता है मैं ऐसे ही पूजा की हूँ। पहले आ, हमारे यहाँ ये जो आंवला नवमी के दिन आ, पेड़ के नीचे प्रभु जगन्नाथ जी और प्रभु बलभद्र जी, माता सुभद्रा, उनका रंगोली से हम आ, कुछ बना लेते हैं। और जिसको जिस तरह आता है, मुझे इतना अच्छा नहीं आता है, मेरा आर्ट इतना अच्छा नहीं है, परफेक्ट नहीं है, पर मैं बनाने की कोशिश की हूँ। और ये तुलसी का पेड़ बनाई हूँ, उसके पास में ऑर्नामेंट्स, तुलसी माँ का ऑर्नामेंट्स कुछ बनाई हूँ। इस तरह हमारे यहाँ बनता है। और पुराणों शास्त्रों में भी हम पढ़े हैं, आंवला के जो वृक्ष है उसमें माँ लक्ष्मी का वास होता है, इसीलिए जगन्नाथ जी का प्रतिछवि हम बनाते हैं। और उसके साथ एक फूल इस तरह बनाई हूँ और एक कमल का फूल बनाई हूँ। और प्रभु जगन्नाथ जी के पास थोड़ा सा छोटा सा शंख और चक्र और प्रभु बलभद्र जी के पास एक गदा, इस तरह मैं बनाई हूँ और उनको एक आसन की तरह बना के बिठाई हूँ। और जो आंवला का पेड़ है उसके चारों तरफ इस तरह थोड़ा बना ली हूँ, जो इजी होगा और सुंदर दिखेगा, इस तरह मैं बनाई हूँ। और जो ऑर्नामेंट्स तुलसी माँ के हैं, नेकलेस और कुछ कान के फूल, इस तरह जैसे हम लेडीज़ लोग पहनते हैं, ये देवी माँ का भी ऑर्नामेंट्स है, इसी तरह मान के हम बनाते हैं। तो मैं इस तरह थोड़ा बना ली हूँ, पर टाइम तो कम होता है सुबह को, इसलिए जितना टाइम हुआ और मुझसे जितना बन पाया मैं रंगोली बनाई हूँ। और आंवला का पेड़ के पास ही माँ तुलसी का एक पेड़ भी रखा जाता है। आंवला और तुलसी दोनों एक साथ ही रहते हैं और पूजा पाते हैं। और इस तरह एक शास्त्रों में भी वर्णन है, इसलिए मैं हमेशा ये आंवला का जो पेड़ है उसके पास एक तुलसी का पौधा भी रखती हूँ, दोनों को एक साथ पूजा कर लेती हूँ। और हल्दी का जो पानी है उससे मैं अच्छे से जो आंवला का पेड़ के नीचे और तुलसी का पेड़ है उस उसको अच्छे से दे के जैसे स्नान कराते हैं उसी तरह मन में स्नान की तरह भावना लेके स्नान करके और नया जो कपड़ा लाई थी उसके साथ लाल रंग का चूड़ी और सिंदूर, चंदन सिंदूर, इस तरह जैसे पूजा करने के टाइम बेसिक जो पूजा होता है उसी तरह मैं करती हूँ। और फूल थोड़ा जितना मेरे पास फूल था सजा ली हूँ। और छोटा सा कलश भी मैं रखी हूँ तुलसी माँ का जो पौधा है उसके सामने, और आम का पत्ता लगाई हूँ और फूल लगाई हूँ और कलश के पास भी मैं थोड़ा सा प्रसाद रखी हूँ। और सुबह को इतना बिजी शेड्यूल होता है आप लोग जानते हैं, इसलिए मेरे पास कोई नहीं है थोड़ा ये क्लिप्स को कैप्चर करने के लिए। और पूजा ख़त्म होने के बाद हस्बैंड आके थोड़ा सा क्लिप ले लिए हैं, पर इसी बीच में दूर से कैमरा को एडजस्ट करके रखी हूँ ताकि मेरा रंगोली भी दिख जाए, मैं भी दिख जाऊँ और थोड़ा सा पूजा भी आप लोगों को दिखने को मिले। इसीलिए इस तरह मैं आज सेट की हूँ। सोच रही हूँ आप लोगों को ये आंवला पेड़ का जो पूजा है ज़रूर अच्छा लगेगा। आप लोगों को ये जो पूजा अच्छा लग रहा है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए और हो सके तो शेयर कर लीजिए और चैनल में नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए। और यहाँ पे मेरा जो फूल सजाना हो गया है, अभी मैं धूप दीप और प्रसाद में अभी सुबह का टाइम में आ, केला और नारियल ये प्रसाद की तरह समर्पण कर रही हूँ। और जब लंच टाइम होता है, मध्याह्न टाइम जो बोलते हैं, उसी टाइम में मीठा वाला खिचड़ी प्रसाद लगा लूँगी। क्योंकि अकेली मैं इतना ज़्यादा कुछ बना के नहीं कर पाती हूँ, इसीलिए खिचड़ी वाला, मीठा खिचड़ी वाला प्रसाद लगा लेती हूँ। अभी फ्रूट्स वगैरह लगा लेती हूँ। इस तरह मैं पूजा कर लेती हूँ। और ये पूजा के बीच में भी मैं बातचीत कर रही हूँ और बेटा के बोल रहा है मैं टिफ़िन में क्या लूँगा, क्या खाऊँगा, बेटी भी बोल रही है। इस तरह चल रहा है और उसी के साथ पूजा भी मेरा चल रहा है, आप लोग देख पा रहे होंगे। और ये जैसा भी हो तो ये पूजा को जो स्पेशल डे होता है Amla Navmi, करना तो पड़ेगा और नहीं करो तो भी अच्छा नहीं लगता है, मन में कुछ भावना आता है मैं नहीं कर पाई। इसीलिए जितना संभव है मेरे से जितना हो सकता है मैं करने की कोशिश की हूँ। और मेरा ये सिंपल पूजा से मैं आशा करती हूँ माता रानी, माता लक्ष्मी संतुष्ट हो जाए। और यही तो हमारा कोशिश ही होता है, जितना हम श्रद्धा से करें हम हमको संतुष्टि भी होता है। हम संतुष्ट है तो माता रानी हमको आशीर्वाद दे दिए, वो भी संतुष्ट हो गए। मैं हमेशा मन में यही भावना रख के ही पूजा करती हूँ। और पूजा करने के बाद 108 बार आंवला पेड़ को परिक्रमा करना चाहिए, पर 108 बार परिक्रमा करना बहुत मुश्किल है, सर चकरा जाता है, पर आप 8 बार भी कर सकते हैं। और ये जो आंवला का पेड़ है पुराने ज़माने में उसके नीचे बैठ के खाते थे। कार्तिक महीना शुरू होने से पहले साफ सफाई करके उसके नीचे और उसके जो पेड़ के छाँव है वो भी हमारे शरीर में जब लगता है वो भी अच्छा काम देता है, हमारा हेल्थ ठीक रहता है, मन भी शांत रहता है। इस तरह पुराणों में भी वर्णन है। आंवला पेड़ के नीचे बैठ के खाने से और खाने में जो पत्ता गिर जाता है और उस पत्ते के साथ खा लेने से शरीर स्वस्थ रहता है। और आंवला पेड़ को पूजा करने से प्रभु विष्णु भी संतुष्ट होते हैं, क्योंकि लक्ष्मी माँ संतुष्ट हो तो विष्णु, प्रभु विष्णु भी संतुष्ट होते हैं, इसलिए तुलसी माँ को आंवला का पेड़ के पास रखा जाता है। और मध्याह्न समय में मीठा वाला खिचड़ी इस तरह प्रिपरेशन की हूँ। और इस तरह आप कुछ और भी बना के बच्चों को भी यहाँ पे बिठा के खाना दे सकते हैं और ब्राह्मण भोजन भी करा सकते हैं। जो सक्षम है, जो करा सकते हैं वो लोग कर सकते हैं। ये पुण्य होता है। और यहाँ पे पूजा करने के बाद बैठ के, आसन बिछा के बैठ के छाँव के नीचे आप श्रीमद् भगवत गीता भी पाठ कर सकते हैं। ये सब करने से बहुत पुण्य होता है। Amla Navmi के दिन का ये बहुत महत्व रखता है। जो लोग कर सकते हैं ये Amla Navmi के दिन श्रीमद् भगवत गीता पाठ कर सकते हैं पेड़ के नीचे बैठ के, और ब्राह्मण भोजन करा सकते हैं। बच्चों को भी खाना खिला सकते हैं ये पेड़ के नीचे बिठा के। इस तरह जो जो काम पुराणों में वर्णन है वो कर सकते हैं। और जो मन में कुछ संकल्प करना चाहते हैं, लाल कपड़ा से एक सुपारी आप बांध सकते हैं ये आंवला का पेड़ में। इस तरह करने से जो संकल्प है वो पूरा होता है, इस तरह भी मानते हैं। आपको जैसे पसंद हो और जैसे आप कर सकते हैं उसी तरह पूजा कीजिए। मैं तो इस तरह सिंपल पूजा करती हूँ। आशा करती हूँ आप लोगों को ज़रूर पसंद आएगा। Thanks for watching.